दोस्तों, आज हम जो प्याज की रेसिपी शेयर कर रहे हैं वो एकदम यूनिक है। इन्हें आप चाय के साथ छोटी मोटी भूख में या स्टार्टर के रूप में सर्व कर सकते हैं। इसके लिए हमने दो प्याज ली है। अब एक प्याज लीजिए, उसको ऊपर से इस तरह से काट लीजिए। ऊपर से हमने थोड़ा ज़्यादा काटा है और अब हम इनके छिलके निकाल लेंगे। अब जो ये जड़ है ना, इनको हम काटेंगे नहीं, इस तरह से साफ कर लेंगे। दूसरे प्याज को भी हमने इसी तरह से काट लिया है। अब एक प्याज लीजिए, उसे चॉपिंग बोर्ड या प्लेट में रखिए और उसे इस तरह से काटिए जिससे नीचे की तरफ ज्वाइंट रहे और चाकू से इसे पहले चार भाग, फिर आठ भाग और इस तरह से घुमाते हुए इन्हें पतला पतला काट लीजिए। काटने के बाद प्याज की परतों को उंगली से इस तरह से फैला लीजिएगा जिससे इसमें मसाले अच्छे से जा सके। दोनों प्याज को हमने काट ली है। अब एक बाउल में हम लेंगे आधा कप बेसन और बाइंडिंग के लिए हम इसमें डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच मैदा। मसालों में हम लेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच हल्दी और एक चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट। एक चम्मच से थोड़ा कम हम इसमें नमक ऐड कर रहे हैं। अब हम इसमें थोड़ा पानी डालकर इन्हें मिक्स कर लेंगे। गुठलियाँ ना पड़े तो पहले दो चम्मच पानी डालकर मिला लीजिएगा, उसके बाद थोड़ा पानी और डाल दीजिएगा। और देखिए, इस घोल को हमें पकौड़े के घोल से थोड़ा पतला रखना है। अब ये प्याज लीजिए और प्याज को इस घोल में डीप कर लीजिए। ऊपर से इस घोल को अच्छे से लगा लीजिएगा फैलाकर, जिससे ये घोल प्याज के अंदर चला जाए। यहाँ पर मैंने एक कप ब्रेड क्रम्स ली है। हम इस प्याज को इस ब्रेड क्रम्स में डालेंगे। चम्मच से इनकी परतों को फैलाएंगे और इनके ऊपर ब्रेड क्रम्स अच्छे से लगा लेंगे। प्याज को उंगली से फैलाते हुए इनके ऊपर ब्रेड क्रम्स लगाइएगा, जिससे इनके कलियों पर ब्रेड क्रम्स अच्छे से कोट हो जाए। देखिए इस तरह से। अब प्याज को उल्टा करके एक्स्ट्रा जो ब्रेड क्रम्स है उन्हें झाड़ लीजिएगा। दोनों प्याज को हमने इसी तरह से तैयार कर लिया है। इधर कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें ये प्याज डाल देंगे। जैसे जैसे प्याज नीचे से पकेगा, प्याज की कलियां थोड़ी खुलती जाएंगी। अब इनके ऊपर चम्मच से तेल डाल दीजिए, इससे ये ऊपर से क्रिस्पी हो जाएंगे और पलटने पर ये चिपकेंगे नहीं।
तीन से चार मिनट बाद हम इन्हें पलट लेंगे और दूसरे तरफ से भी तीन से चार मिनट फ्राई करने के बाद हम इन्हें पलट लेंगे। और ये देखिए, ये प्याज गेंदे के फूल जैसा लग रहा है और देखने में एकदम कुरकुरा चटपटा। इन्हें हम पलटे पर तिरछा कर लेंगे जिससे एक्स्ट्रा ऑयल कढ़ाई में चला जाए और इनको हम टिश्यू पेपर पर निकालेंगे। इसी तरह से दूसरे प्याज को भी तल लेंगे। और ये लीजिए, प्याज की ये चटपटी क्रिस्पी टेस्टी रेसिपी बनकर तैयार है। मैंने इस रेसिपी को pyaj Genda Phool नाम दिया है। आप इस रेसिपी को क्या नाम देंगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। इनको आप धनिए की चटनी के साथ खाइए या अगर स्टार्टर के लिए बना रहे हैं तो आप इनके ऊपर थोड़ा सा हरे धनिए की चटनी डालिए और इनके ऊपर थोड़े टोमेटो सॉस। ये देखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं और खाने में एकदम क्रंची। तो आज की रेसिपी कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और रोज़ नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।